नमस्कार दोस्तों मैं आप कमाली रोने सटार फिर से आ गया हूँ एक नए वीडियो के साथ आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पे नए है प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और अल्सों हिड़ बेल बटन ताकि मेरे अगले वीडियो आने तक सबसे पहले आपको पता चलिए इंस्टागाम पे फॉलो कर सकते हो मेरा इंस्टागाम आइडी है रोनी सर्लार आज का वीडियो का टॉपिक है पांच ऐसे हर्प्स के बारे में जिसके मदद से आप अपने इम्मिनुटी को और भी बैतर कर सकते हो और जो की आपको आसानी से अप घर में लगबग पाया जाता है तुल्सी में फाइटो केमिकल्स एंड एंटी ऑक्सिदेंस रहने के कारण यह क्या करती है जर्म्स वाइरसेस और बेक्टिरियास को बोडी में इंटर होने के बाद ही डिस्ट्रॉय करते हैं तुल्सी को आप रोज सुगा तीन या चार पत् नीम नीम भी एक ऐसा पेड़े जो हंदुस्तान की लगबग हर घर में आसानी से मिल जाता है नीम के अंदर एंटी वाइरल एंटी फंगल एवन एंटी बैक्टिरियल प्रपरटी होने के कारण नीम आसानी से पैथोजिन को खतम कर सकते हैं जिंजर या अदरक अदरक भी हम हम लोगों को आसानी से किचिन में मिल जाएं जिंजर के अंदर जिंजोरल नामक एक एंटी आक्सिदेंट रहता है जो की हमारे इम्मुनिटी सिस्टेम को और भी मजबूत करता है और वाइरस को खतम करता है गार्लिक गार्लिक भी हम लोगों को आसानी से किचिन में मिल जा पाया जाता है जो की ऐस Après कांट करता है pronounce छोगी अत्रत की तरह हमारे इव्यून सिस्टेम को स्टेयर करने में मदत रहाइं स्कान bus घुन गरीट आफ जिक अके मिलिउंट उर बाइट केमिकल पाया जाता है जोंकी हमारे बोड़ी से टॉक्सिंज को निकालती है एड़ इविन सिस्टेम को और भी स्ट्रेंटन करता है जर्म्स ऐड़ बैक्टेरिया से लड़ने के लिए पाच ऐसा है जिसके मदद से लोग हमारी इम्यून सिस्टेम को और भी श्रेंटन कर सकते हैं वीडियो हेलफू लागा तो ज्यादा से ज्यादा शेयर क तब तक के लिए जय हिंप इन्पलाइब जिन्दाबाद बंदे मातरम भारत माता की जय हिंप